चलो पैसो की बात करते हैं Batman के हर एक एक्तर को कितने पैसे मिले हैं पहले 1966 में Adam West ने डिल लाग डॉलर मागे थे मगर उन्हें मिले एक लाग डॉलर फिर 1989 में Michael Keaton आए पहली पिक्चर के लिए उन्हें मिले 5 मिलिए डॉलर और दूसरी के लिए 10 मिलियन फिर 1995 में Val Kilmer आये, उन्होंने लिए 7 मिलियन डॉलर्स फिर 1997 में George Clooney आये उन्हें मिले 1 मिलियन डॉलर्स, वही पिक्चर की विलन Arnold को 25 मिलियन डॉलर्स मिले फिर आया 2005 में Christian Bale वाला दौर पहली पिक्चर के लिए उन्हें मिले 9 मिलियन डॉलर्स दूसरे के लिए 10 मिलियन और डाक नाइट राइजेस के लिए उन्हें मिले 15 मिलियन डॉलर्स फिर आते हैं वो बैटमैन जिन्होंने सूपरमैन को पटक के पेला बेनेफलेक को भी 8 डिजिट वाली सैलेरी मिली थी जो कि इतनी जल्डी डिस्क्लोस तो नहीं है मगर अंदर के सूत्रों से ये बात पता चलती है कि 15-20 के आसपस ये भी लफिट के गए है और अब आते हैं अपने सबसे ताजा गरमा गरम बैटमैन पे रॉबर्ट पाटिसन उन्हें मिले हैं 3 मिलियन डॉलर्स तौबा